तो दोस्तो मैं आज जैसा कि सुबह ही जो है पहुंचा हूँ अपने रूम में और जिस बेड़ पे मैं रहता था वो बेड़ जो है आपको दिखा रहा हूँ यह है मेरा बेड़ और यहां पे दूसरे एक भाई रहते हैं और यहां पे जो है तो चुकि मैं छुट्टी पे गय इसा नीचे आचरा कचरा हो गया है पूरा एक्दम समान वान इधर उदर रखा हुआ है और यह मैंने हैंकर जो बनाया था वह तो यह इसलिए ऐसा हो गया है क्योंकि मैं नहीं था तो जाहित ही बात है जो अपने बेड़ पे नहीं रहेगा तो उस पे ज्यादा जाड़ू पोचा नहीं होगा या ज्यादा उसका केर नहीं किया जाएगा तो अभी चुकि मैं आया हूँ तो अभी मुझे जो है अपना बेड़ साफ करना है और बेड़ सीट भी मतलब मेरा थोड़ा यह है और देख सकते हैं यह निच्छे साइड में भी काफी कचरा मतलब दीख रह जाड़ा है और साफ करके जो है बढ़ियां से जाड़ू पोचा करके उसके बाद में जो है मैं लगाओंगा तो देख सकते हैं अभी मैं जो है इसको अभी जैस्ट मतलब एक घंटे पहले में आया हूँ तो अभी मतलब इसको कुछ किया ही नहीं हूँ जैसे तैसे रखके और फटाक से सो गया था क्यूंकि भई नाइट में गुटी जो है सब को डूटी जाना था तो सब लोग जो है डूटी चले गे मौर्निंग में तो अभी मैं सब समान मान सब भी कठा करके बब्ब कच्छरा इसको हटाता हूं और इसको हटाके पूरा साफ करके उसके बाद लगाऊंगा तो दोस्तों अभी बहुत काफी देख सकते हैं यह बेड़ है और नीचे का आप जाके थोड़ता साफ लग रहाUND बेट के ऊपर यहे सब कुछ शमान रखा हुआ है कि जहां हमको रहना भी देख सकते हैं यहां बड़ ज़हां हुआ है तो उस जगें को भाई, खुदी साफ करना पड़ेगा, क्योंकि यहां पर हमारी माता या भेहन या वाइफ नहीं है, यहां पर जो भी कुछ करना है, वो हमें ही करना है, तो साफ सपाई कभी भी से ध्यान देना है, तो अभी मैंने यह सब साफ पूरा कर दिया है, यहां पर, और अब क्या करोंगा कि यहां पर पूछा लगाऊंगा, और पूछा लगा कि थोड़ा फिलाल tragen के नीचे डाल के रखओंगा, और उसके बाद में तब यहां पर सो़येंगे, बैठेंगे, आराम से, क्योंकि कोख रो नहीं आने चाए तो, जो है साफ कर लिया, बहुत मेनIST करना पड़ा और आज वहतं ही आया था तो मैं सोचा थोड़ा साफफाई कर लूं ताकि फिर मेल ड्यूटी दढ़ जाओं तो फिर फ्राइडे फ्रायडें को चुट्टी, रहता हैं फ्राइडें को हम लोग साफ ही करते हैं लेकिन भी जो है यह कर लें महिने बाद आया हूं तो दस महिने बाद देख सकते हैं कैसा जो हालत हो गया है मेरे बेड़े उड़का जो भी जगें जहां पर मैं रहता हूं पूरा एदम कचरा हो गया है तो बाकी तो सब कुछ ठीक ठाक लग रहा है कि मतलब ठीक है लेकिन यही सब चीज जो है थोड़ा गंदा हो गया है तो इसको मैं पूरा साफ करूंगा और अभी तक इंडिया से तीन चार वीडियो डाला था और मैं दो महिने के शूट्टी पे गया था लेकिन दस महिने मतलब रहे गया फ्लाइट ना चालो रहने के वज़े से तो अब से जो भी वीडियो मिलेगा आपको यहां पर मैं अपना इस टुडियो इंडिया वाला ओला डिखाया हूँ तो आप यहां पर जो है वीडियो मिलेगा यहां पर मैं ऐसा बैक ग्राउंड देख सकते हैं यहां पर वाइट है तो यहां मतलब बेड़ वोट्यूरे uh penis को साफ करके उस के बास से पूरा समान रखक तब फिर मैं जाओंगा company तो चलिए ठीक है फिर मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए goodbye